हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में काफ़ी क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बात करने जा रहे हैं, यानी आज हम इस वीडियो में सीखेंगे naked call versus covered call. यानी NAKED CALL होता क्या है सबसे पहले हम वो देखेंगे, उसके बाद हम देखेंगे covered call क्या होता है, फिर इन दोनों के बीच में डिफरेंस को समझने की कोशिश करेंगे और उसके बाद हम देखेंगे कि हमें NAKED CALL को ज़्यादा प्रेफर करना है या फिर covered call को ज़्यादा प्रेफर करना है। तो कोई भी कॉल, चाहे covered call हो या NAKED CALL हो, हमेशा हम कोई भी कॉल नहीं ले सकते हैं, हमें अल्टरनेट लेना पड़ेगा। तो कब हमें NAKED CALL के बेसिस पे ट्रेड लेना है और कब हमें covered call के बेसिस पे ट्रेड लेना है, ये यहाँ पे समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इन्हीं सारे पॉइंट के ऊपर हम इस वीडियो में एक एक करके बात करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये जो चार्ट है आपका रिलायंस इंडस्ट्रीज का चार्ट है। तो इसके जरिए सबसे पहले हम समझते हैं कि NAKED CALL होता क्या है। तो यहाँ पे अगर हम NAKED CALL की बात करें तो जैसा कि नाम से ही सुना है, यहाँ पे हम कॉल ऑप्शंस पे ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो अगर आप कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं या फिर कॉल ऑप्शंस को सेल करते हैं अलग-अलग, अगर हम सिर्फ कॉल ऑप्शंस को बाई कर रहे हैं तो ये हमारे NAKED CALL कैटेगरी में आएगा। अगर हम कॉल ऑप्शंस को सेल कर रहे हैं तो ये भी हमारे NAKED CALL कैटेगरी में आएगा। फॉर एग्जाम्पल, अभी रिलायंस आपका चल रहा है 2400 के करीब, तो यहाँ पे अगर हम एट द मनी 2400 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं तो ये हमारा NAKED CALL कहलाएगा। अब यहाँ पे हमें ये देखना होगा कि यहाँ पे प्रॉफिट कितना है, रिस्क कितना है, प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी कितना है, उन सारे पॉइंट के ऊपर हमें एक एक करके इस वीडियो में बात करना होगा। तो सबसे पहले अगर हम यहाँ पे प्रॉफिट के ऊपर बात करें तो यहाँ पे प्रॉफिट आपको अनलिमिटेड देखने को मिलेगा, ये कितना भी ऊपर जा सकता है, ऊपर जाने का कोई लिमिट नहीं है। तो यहाँ पे प्रॉफिट हमें अनलिमिटेड देखने को मिलता है। कब? अगर हम कॉल को बाई करते हैं तो। साथ ही साथ रिस्क क्या है, रिस्क यहाँ पे काफ़ी लिमिटेड है, जितना भी प्रीमियम आपने बाई किया है मैक्सिमम लॉस आप वही कर सकते हो। तो यहाँ पे जो रिस्क है वो हमें काफ़ी हद तक लिमिटेड दिखता है। लेकिन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो क्या है, वो हमारा है प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी, यानी प्रॉफिट बनने के कितने चांसेस है वो यहाँ पे हमें देखना पड़ेगा और इसके करीब है 33% के करीब। यानी यहाँ पे आपको ये देख के नहीं खुश होना है कि यहाँ पे प्रॉफिट हमें अनलिमिटेड मिल जाएगा, रिस्क काफ़ी लिमिटेड है। यहाँ पे आपको प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी पे भी गौर करना है, क्योंकि 100 में से सिर्फ 33% ही चांसेस है कि यहाँ पे आपको प्रॉफिट बनेगा अगर आप कोई भी कॉल ऑप्शंस बाई करते हैं तो। ऐसा क्यों है, यहाँ पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी कम क्यों है, इसको हम समझते हैं। यानी ये सब हम इसलिए समझ रहे हैं ताकि अल्टीमेटली हम डिसाइड कर पाए कि हमारे लिए कौन सा बेहतर है, NAKED CALL बेहतर है या फिर covered call बेहतर है। तो सबसे पहले हम दोनों कॉल को समझेंगे और उसके बाद हम फाइनली दोनों को एक साथ कंपेयर करके देखेंगे कि हमारे लिए कौन बेहतरीन होगा।
तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो मार्केट की अगर हम डायरेक्शन की बात करें तो मार्केट का हमेशा तीन डायरेक्शन होता है, अप साइड और डाउन साइड, मैक्सिमम लोग इसी के बारे में जानते हैं। और तीसरा आपका एक रेंज बाउंड मार्केट भी होता है। तो अगर हम कॉल ऑप्शंस बाई कर रहे हैं, सपोज यार यहाँ पे अगर हम 2400 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर रहे हैं, तो अगर मार्केट यहाँ से ऊपर गया तेजी से तो तभी यहाँ पे हमें क्या देखने को मिलेगा, प्रॉफिट देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे नीचे आया प्राइस तो यहाँ पे नुकसान देखने को मिलेगा। और प्राइस अगर आपका एक रेंज में मूव किया, यानी जहाँ पे हमने बाई किया उसी के आसपास भी मूव करता रह गया, तो भी यहाँ पे मुझे नुकसान उठाना पड़ेगा। क्यों नुकसान उठाना पड़ेगा? क्योंकि यहाँ पे टाइम वैल्यू रहता है जो आपके लिए विलन के रूप में काम करेगा, यानी ये डिक्रीज होता जाएगा और इसके कारण से आपको यहाँ पे नुकसान उठाना पड़ेगा। तो यहाँ पे मार्केट का तीन डायरेक्शन है, तीन में से सिर्फ एक डायरेक्शन में प्रॉफिट मिल रहा है। अगर हम टोटल को 100% रख लेते हैं तो यहाँ पे हमें सिर्फ 33% ही चांस है कि हमें प्रॉफिट मिलेगा, इसलिए यहाँ पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी कम है। अब दूसरा नेक्स्ट कॉल क्या होगा, यहाँ पे हम नेक्स्ट कॉल के ही एग्जाम्पल पे हैं। अब यहाँ पे हमें कॉल ऑप्शंस पे ही जाना है, तो कॉल ऑप्शंस को हम बाई कर सकते हैं, एट द सेम टाइम हम कॉल ऑप्शंस को सेल भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे अगर हम कॉल ऑप्शंस को सेल करें तो इसके लिए हम रेजिस्टेंस लेवल फाइंड करेंगे। अभी प्राइस आपका 2400 के करीब ट्रेड कर रहा है, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो अगला रेजिस्टेंस लेवल आपका ये 2500 के आसपास हमें दिख जाएगा। तो अगर यहाँ पे हम 2500 के कॉल ऑप्शंस को सेल करते हैं, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी क्या होगा, प्रॉफिट कितना है, लिमिटेड है या अनलिमिटेड है, उस पॉइंट को हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले कॉल ऑप्शंस अगर हम बाई करते हैं तो यहाँ पे हमें प्रॉफिट जो मिलेगा वो लिमिटेड होगा, क्योंकि जो हमने ऑप्शंस को सेल किया है, जितना प्रीमियम को हमने सेल किया वो प्रीमियम मैक्सिमम जीरो हो सकता है, वही प्रीमियम हमें प्रॉफिट में मिलता हुआ दिखेगा, यानी यहाँ पे प्रॉफिट लिमिटेड है। अगर हम लॉस की बात करें या रिस्क की बात करें तो ये आपको अनलिमिटेड दिखेगा, क्योंकि प्राइस आपका ऊपर कहीं भी जा सकता है। अगर आप एसएल का यूज नहीं करते हैं तो यहाँ पे आपको अनलिमिटेड नुकसान उठाना पड़ सकता है। यहाँ पे अगर हम प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी की बात करें तो यहाँ पे जो आपको प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी देखने को मिलेगा लगभग आपको 66% के करीब देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको इस पे नहीं जाना है कि यहाँ पे प्रॉफिट लिमिटेड है, लॉस अनलिमिटेड है, इसलिए हम इसको अवॉइड करेंगे, इस पे नहीं जाना। प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी देखिए, ऑप्शंस बाई करें तो 33%, उसका डबल यहाँ पे प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी है। अब प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी ऑप्शन सेलिंग में ज़्यादा क्यों है, हम सेम कॉन्सेप्ट पे आना चाहेंगे। मार्केट का तीन डायरेक्शन है, ऊपर, नीचे और आपका एक रेंज बाउंड। तो अगर मार्केट ऊपर गया, यानी यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, कॉल सेल कर रहे हैं, मतलब हम सोच रहे हैं कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा और मार्केट मेरे अगेंस्ट जा रहा, तो यहाँ पे मुझे नुकसान उठाना पड़ेगा। अगर मार्केट मेरे फेवर में गया, क्योंकि हम नीचे के ही सोच रहे हैं, तो हमें प्रॉफिट तो देगा ही देगा। साथ ही साथ जहाँ पे हमने कॉल ऑप्शंस को सेल किया है, अगर मार्केट वहीं पे रहा या थोड़ा बहुत रेंज में मूव किया, तो इस कंडीशन में भी हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। तो तीन में से दो कंडीशन में हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है, इसलिए यहाँ पे हम प्रॉफिट प्रोबेबिलिटी 66% रखे हैं। तो इस तरीके से आपने नेट कॉल में दो कॉल होता है, एक तो आपका होता है कॉल बाई करने वाला, दूसरा होता है कॉल सेल करने वाला। इन दोनों को आपने समझ लिया। अब यहाँ पे हम आते हैं covered call क्या होता है।
फिर हम दोनों के बीच में डिफरेंस को समझेंगे और किसको कब प्रेफर करना वो भी हम देखेंगे। तो यहाँ पे अगर हम covered call की बात करें तो covered call में एक चीज़ जरूरी होता है कि आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास डिलीवरी होना चाहिए। फॉर सपोज that हम रिलायंस में covered call बनाने जा रहे हैं, तो यहाँ पे हमें सबसे पहले क्या करना होगा, अगर हमारे पास रिलायंस का डिलीवरी में बाई कर रखा है तो ठीक है, नहीं बाई कर रखा तो सबसे पहले हमें डिलीवरी में बाई करना होगा। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हम 2400 पे रिलायंस के 500 के शेयर्स को बाई कर रहे हैं, ठीक है। पहला हमने यहाँ पे डिलीवरी में ट्रेड लिया। covered call में डिलीवरी में ट्रेड लेना कंपलसरी है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, डिलीवरी को फ्यूचर से रिप्लेस कर देते हैं, लेकिन आप पूरे समझने के बाद आपको समझ में आएगा कि फ्यूचर्स को इसके जगह हम क्यों नहीं डाल सकते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने बाई कर लिया। अब यहाँ पे मार्केट अगर हमारे प्राइस से ऊपर जाएगा तो हमें प्रॉफिट देगा, नीचे आएगा तो नुकसान देगा। अगर ये रेंज में मूव करता रह गया तो ना ही मुझे प्रॉफिट होगा ना ही मुझे नुकसान होगा। यहाँ पे टाइम वैल्यू वाला कोई क्वेश्चंस नहीं है, इसलिए मार्केट मेरे लेवल से ऊपर जाएगा तो प्रॉफिट, नीचे आएगा तो नुकसान होगा। बस यही दो कंडीशंस हो सकते हैं। अब इसके साथ साथ हमें covered call करना है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, कॉल ऑप्शंस को भी इसके साथ साथ सेल करेंगे। और कॉल ऑप्शन सेल करने पे क्या हो सकता है मैंने आपको पहले ही इंट्रोड्यूस कर दिया। तो यहाँ पे इसका मतलब ये नहीं कि हम 2400 पे बाई किए तो 2400 के कॉल ऑप्शंस को ही सेल कर दें। हम यहाँ पे एक रेसिस्टेंस लेवल फाइंड करेंगे और हमने रेजिस्टेंस लेवल फाइंड किया था वो क्या था, 2500 का एक रेजिस्टेंस लेवल था, तो इसके कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करेंगे। और सेल करने टाइम हमें क्या देखना होगा, हमें इसका प्रीमियम भी चेक करना होगा, यानी प्रीमियम भी ठीक ठाक होना चाहिए। तो इसके हम ऑप्शन चेन पे भी आना चाहेंगे। यहाँ पे अगर हम रिलायंस के ऑप्शन चेन पे आते हैं तो यहाँ पे हम क्या करें, 2500 के कॉल ऑप्शंस को सेल कर रहे हैं। तो देखिए कॉल ऑप्शंस इस साइड है, 2500 का स्ट्राइक प्राइस आपका ये रहा, इसका प्रीमियम आपका लगभग 18 रुपीज़ के आसपास है। तो प्रीमियम ज़्यादा हाई भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए, एटलीस्ट इतना होना चाहिए कि हमें कुछ ना कुछ प्रॉफिट दे के जाए। अगर यहाँ से हमें प्रॉफिट मिलता तो मैक्सिमम प्रॉफिट क्या होगा, 18 पॉइंट का होगा और लॉट साइज हमारा 250 पॉइंट का। तो यहाँ पे जो हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा वो दिखेगा 4500 के करीब यहाँ पे हमें प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखना है कि प्रीमियम ज़्यादा कम भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा हाई भी नहीं होना चाहिए। तो वापस से हम क्या आते हैं, रिलायंस के चार्ट पे आते हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, तो यहाँ पे सबसे पहले हम 2400 के लेवल पे रिलायंस को बाई कर रहे हैं 500 क्वांटिटी, और एट द सेम टाइम 2500 के स्ट्राइक प्राइस के कॉल ऑप्शंस को सेल कर रहे हैं 18 के प्रीमियम पे, ये हम सेल कर रहे हैं। अब ये दोनों मिलके हमारा covered call बनता है। अब इसमें बेनिफिट क्या है कि अगर हमने डिलीवरी में बाई किया है तो अगर यहाँ से प्राइस ऊपर गया तो हमें प्रॉफिट तो देगा ही देगा, लेकिन अगर प्राइस आपका रेंज में रह गया या फिर नीचे आ गया तो मुझे लॉस उठाना पड़ेगा। और यही पैसा अगर हम बैंक में डाल देते हैं, सपोज that छः महीने प्राइस नीचे रह गया तो हमें कुछ प्रॉफिट नहीं मिलेगा, लेकिन यही पैसा अगर हम बैंक में डालते हैं तो हमें क्या मिलता, वहाँ पे एटलीस्ट कुछ ना कुछ इंटरेस्ट मिलता। तो उस इंटरेस्ट को हम क्यों खोने दें, उस इंटरेस्ट को भी हमें लेना है। तो उसके लिए यहाँ पे हम क्या यूज़ करते हैं, उसके लिए यहाँ पे हम covered call यूज़ करते हैं। अब यहाँ पे बाई चांस हमने प्राइस 2400 बाई किया, यहाँ से प्राइस अगर आपका नीचे आ गया, फॉर एग्जांपल 2300 पे आ गया, तो हम क्या करें, हमने डिलीवरी में बाई किया, इसको हम सेल नहीं करेंगे और इसके जगह पे हम क्या करेंगे, ये जो 18 पॉइंट का प्रीमियम हमने सेल किया है ये हमें पूरा का पूरा मिल जाएगा, यानी हमें 18 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाएगा। यानी 18 पॉइंट का प्रॉफिट का मतलब है कि हमें लगभग 4500 करीब प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो इसको आप एज ए इंटरेस्ट इनकम के रूप में ट्रीट कर सकते हैं, यानी यही पैसा बैंक में जितना रहता तो हमें सेम अमाउंट ऑफ इंटरेस्ट मिलता या फिर इससे कम ही मिलता, इतना तो नहीं मिलता। तो फिर आप इसको एज ए इंटरेस्ट इनकम के रूप में भी अपने पास रख सकते हैं, या नहीं तो ये जो आपको प्रॉफिट मिल रहा है इसको वापस से आप इसी में इन्वेस्ट करके एवरेज प्राइस को आप नीचे ला सकते हैं। तो दो काम आप यहाँ पे कर सकते हैं, चाहे आप उसको एक्स्ट्रा इनकम के रूप में रख लीजिए या फिर इसमें इन्वेस्ट करके एवरेज प्राइस को नीचे ले आइए। बेहतर ऑप्शन यही रहता है कि इसमें आप इन्वेस्ट करके एवरेज प्राइस को जितना नीचे ले आएंगे उतना आपके लिए फायदेमंद साबित रहेगा। तो आपका एक ये बेनिफिट रहता है। अब अगर आपको डर है कि प्राइस यहाँ से ऊपर गया तब क्या होगा, फॉर एग्जाम्पल बाई चांस यहाँ पे हम एक्सट्रीम केस लेते हैं, प्राइस आपका यहाँ से भी ऊपर चला गया, आपका प्राइस 2600 पे चला गया, तो यहाँ पे मुझे नुकसान कितना होगा, 100 पॉइंट है माइनस प्रीमियम कर दें तो लगभग मुझे 82 पॉइंट का नुकसान होता हुआ दिखेगा। और यहाँ से प्रॉफिट कितना होगा, यहाँ से प्रॉफिट मेरा होगा लगभग 200 पॉइंट का। तो ओवरऑल मुझे कितना का प्रॉफिट हुआ, मुझे प्रॉफिट हुआ है 118 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ है और मेरे पास 500 क्वांटिटी है, तो आप 118 इंटू 500 कर दो तो टोटल आपको इतना अच्छा खासा प्रॉफिट मिलता हुआ दिख जाए। यानी अगर प्राइस आपका सफिशियंट अमाउंट में ऊपर जा रहा है तो फिर हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा है, प्रॉफिट ज़्यादा कम नहीं हो रहा, थोड़ा बहुत कम हो रहा, लेकिन हमें अच्छा खासा प्रॉफिट मिल रहा है। लेकिन अगर मार्केट मेरे अगेंस्ट में जा रहा तो वहाँ पे हमें कुछ नहीं मिल रहा, तो उस कुछ नहीं को हमने समथिंग में बदल दिया, तो इसलिए कहा जाता है something is better than nothing. इसलिए हमें यहाँ पे कुछ ना कुछ हमेशा मिलता रहेगा, चाहे मार्केट ऊपर जाए या नीचे जाए, इसलिए हम covered call को प्रेफर करते हैं। लेकिन covered call कब प्रेफर करना है, जब आपके पास डिलीवरी में ट्रेड रहे तभी आपको प्रेफर करना है। अब मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, जिनके पास डिलीवरी नहीं है वो covered call लेने के चक्कर में क्या करते हैं, वो फ्यूचर्स बाई कर लेते हैं, सोचते हैं फ्यूचर्स बाई कर लेंगे ये आपका डिलीवरी के बराबर ही हो गया।
लेकिन यहाँ पे हमने क्या देखा कि जब आप फ्यूचर्स बाई करते हो तो आपको हर एक मंथ क्या करना पड़ेगा, रोल ओवर करना पड़ेगा। और रोल ओवर करने में कुछ ना कुछ फ्यूचर्स में भी प्रीमियम रहता है, आपको 10 से 15 पॉइंट का नुकसान रोल ओवर में हो जाता है। तो हमारे पास प्रीमियम कितना मिलेगा, लगभग 15 से 18 रुपए का प्रीमियम ही हमें कॉल सेल करने में मिलेगा, इतना ही पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। और फ्यूचर्स रोल ओवर करने में आप कुछ भी कर लो, इतना पॉइंट का आपको लॉस उठाना ही पड़ेगा। तो ओवरऑल जितना प्रॉफिट हमें मिल रहा उतना प्रॉफिट हम गवा दे रहे हैं, उतना लॉस हम फ्यूचर्स में कर बैठते हैं। इसलिए हम फ्यूचर के साथ अगर हम ये स्ट्रेटजी यूज करते हैं तो हमें ओवरऑल कुछ नहीं मिलता है और हमारा टाइम बर्बाद होता है वो अलग से। तो इसलिए इसके लिए हमें डिलीवरी में ट्रेड होना ज़रूरी है, डिलीवरी में हमारे पास स्टॉक्स होना ज़रूरी है, तभी हम covered call का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम दोनों का कंपेयर करेंगे और बताएंगे कि दोनों में से कौन सा ज़्यादा प्रेफर करना है और कब प्रेफर करना है। इसका मतलब ये नहीं कि हमेशा covered call के लिए जाना है, आपको किसी पर्टिकुलर टाइम में covered call के लिए जाना और किसी पर्टिकुलर टाइम पे हमें NAKED CALL के लिए भी जाना है। उससे पहले एक और चीज़ बताना चाहूँगा कि अगर आप इसी तरह के ऑप्शंस के बारे में डिटेल इन्फॉर्मेशन चाहते हैं फ्रॉम बेसिक टू एडवांस, तो इसके लिए हमने एक स्पेशल सा कोर्स डिजाइन किया ऑप्शंस के लिए। उसके लिए आपको हमारा मोबाइल ऐप Equity2Commodity को डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, नहीं तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। और वहां पे आपको फ्यूचर ऑप्शंस के बारे में बेसिक से एडवांस लेवल तक कोर्स मिल जाएगा, जहां पे आप उन सारे कोर्स को देख के एज ए इंडिपेंडेंट ट्रेडर के रूप में काम कर सकते हैं, खुद से अपना ट्रेडिंग डिसीजंस ले सकते हैं। और वहां पे आपको इसके अलावा और भी बहुत सारे कोर्स मिलेंगे। स्टॉक मार्केट में आप अपना कैरियर बना सकते हैं, उसके लिए वहां पे सारा कुछ मटेरियल दिया गया। तो एक बार आप हमारा मोबाइल ऐप डाउनलोड करके जरूर विजिट कीजिए, पसंद आता है तो आप कोर्स को इनरोल कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए कब हमें NAKED CALL को प्रेफर करना है, जो मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है, और कब हमें covered call को प्रेफर करना है। NAKED CALL हमें कब लेना है, जब मार्केट आपका ट्रेंडिंग हो, चाहे मार्केट का डायरेक्शन ऊपर हो या नीचे हो, उस टाइम पे NAKED CALL हमें ज़्यादा प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। तो जब आपको क्लियर कट पता हो कि मार्केट आपका एक पार्टिकुलर ट्रेंड में हो, वो ट्रेंड चाहे किसी भी रीजन से आए, किसी पार्टिकुलर न्यूज़ के रीजन से आए, या फिर हमें फंडामेंटली चेंज होता हुआ दिखे, या फिर इकोनॉमिक कंडीशन चेंज होता हुआ दिखे, किसी भी कारण से मार्केट हमें ट्रेंडिंग दिखे, चाहे वो अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड हो, उससे हमें मतलब नहीं है। मार्केट अगर आपका ट्रेंडिंग है तो यहाँ पे हम NAKED CALL ज़्यादा प्रेफर करेंगे, NAKED CALL हमें ज़्यादा प्रॉफिट देता हुआ दिखेगा। अब जब मार्केट आपका ट्रेंडिंग नहीं है, मार्केट में क्या बढ़ गया, मार्केट में जब आपका रिस्क बढ़ गया है और आपके पास डिलीवरी में ऑलरेडी ट्रेड है और आप चाहते हैं कि डिलीवरी ट्रेड अगर हमें प्रॉफिट नहीं देगा तो हमें वहाँ पे कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिलना चाहिए, तो उसके लिए क्या करेंगे, उसके लिए हम covered call का इस्तेमाल करेंगे। यानी यहाँ पे आपको एक फिक्स्ड मंथली इनकम के रूप में मिलता हुआ दिखेगा, जितना ज़्यादा डिलीवरी रहेगा उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपने लिए covered call का इस्तेमाल कर सकते हैं। जनरली जितना अमाउंट हमारे पास डिलीवरी में रहता है उतना ही अमाउंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे फंडिंग भी थोड़ा सा ज़्यादा लगता है, इसलिए इसका इस्तेमाल सारे लोग करना प्रेफर नहीं करते हैं, लेकिन ये आपको एक सिक्योर्ड इनकम दे देगा। तो बैंक में आपके पास जितना पैसा उसको अगर आप यहाँ पे लगा देते हैं तो उससे ज़्यादा इंटरेस्ट मिलेगा। और अगर आप क्वालिटी स्टॉक्स में लगाते हैं, फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स में लगाते हैं, तो पैसा आपका कभी डूबेगा नहीं। अल्टीमेटली ज़्यादा टाइम लेगा, कभी आपका छः महीने साल भर के बाद ऊपर आना ही आना है, तो उस पर्टिकुलर टाइम में आपको कुछ ना कुछ इनकम मिलता हुआ दिख जाएगा। तो जब मार्केट में रिस्क है और आपको समझ में नहीं आ रहा क्या करना, तो आप covered call प्रेफर कर सकते हैं। नहीं तो अगर मार्केट का डायरेक्शन क्लियर है, चाहे ऊपर हो या नीचे हो, तो फिर आप नेक्स्ट कॉल को प्रेफर कर सकते हैं। हमेशा कोई कॉल को प्रेफर नहीं करना। सो उम्मीद करते हैं कि इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंसेस है, कब किस कॉल को प्रेफर करना है, ये कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये कॉन्सेप्ट पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके हमें एनकरेज कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, ताकि इस तरह के वीडियोज़ हम आपके लिए और भी रेगुलर बेसिस पे लाते रहेंगे। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।